हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्लास 11th mathematics. और यहाँ पे जो है एक स्टूडेंट के मन में डाउट आ रहा था और आप में से भी कई सारे के मन में जो है डाउट आ रहा होगा कि जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उन एग्ज़ाम्स में एक मेजर टॉपिक है हमारा मैथ, जो कि बहुत डिफ़िकल्ट लग रहा होगा आपको लिटरली। और जो मैथमेटिक्स है उसके अंदर से कौन से चैप्टर का कितना वेटेज रहने वाला है, मतलब कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आने वाला है, ये काफ़ी बड़ा सवाल रहता है कि किस चैप्टर पे अगर आपको सिर्फ पास होना है, अच्छे नंबर वाले तो भैया सारे करेंगे, लेकिन जिनको पास होना है वो ध्यान किस चैप्टर्स पे खास तौर पे दे, तो उसके बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। यानी कि हम पेपर डिज़ाइन, पेपर पैटर्न के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं CCL class. चलो शुरू करते हैं अभी कहानी को। देखो यहाँ पे जो है एक्चुअली में क्या सीन चलेगा आपका। यहाँ पे एक तो जो है ना दो हिस्सों में पेपर मिलने वाले हैं आपको अब की बार। जो है लास्ट टाइम के बजाय जो है पहले क्या होता था एक पेपर मिलता था, तो अभी वो वाला सीन नहीं रहा है। आपको कुछ चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। पहला है देखो यहाँ पे लास्ट में बता रहा हूँ, ये है MCQs, ये है आपके वन वर्ड और ये है फिल इन the blank. ठीक है, ये चीज़ें अब आप बोलोगे कि सर इसका मतलब क्या, हम कुछ समझे नहीं इस बात से। देखो आपके जो है 18 तो आ रहे हैं MCQs, 12 आ रहे हैं वन वर्ड, ठीक है, और 10 आ रहे हैं ये। अब यहाँ पे कुल मिला के आप देखते हो 8 और 2 10, यानी कि 40 नंबर का पेपर तो एक एक नंबर के क्वेश्चन से बनने वाला है भैया। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर आप बस ऐसे सोच रहे हो ना कि तुक्कों में पास हो जाओगे तो वो वाला काम अब की बार नहीं होने वाला है, क्योंकि देखो MCQs वो डिपेंड करता है कि इजी देंगे या हार्ड देंगे, ठीक है। लेकिन जहां तक भी है 40 MCQs या 1 मार्क्स क्वेश्चन जो आने वाले हैं उनमें से 20 तो आप इजीली अटैम्प्ट कर लोगे अगर आपको मोटा मोटा आइडिया होगा, ठीक है। बाकी जो है इतने बड़े क्वेश्चन नहीं होते, आपको कंसेप्ट का पता होगा तो आप आराम से सारों को भी अटैम्प्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे जो है 18 MCQs है। MCQs तो हमने कुछ चैप्टर्स के तो प्रोवाइड करा दिए हैं। वन वर्ड क्वेश्चन जो है अब की बार देखो ये पहली बार कर रहे हैं कि इस टाइप के क्वेश्चंस डालेंगे। देखो हम ढूंढ भी रहे हैं क्वेश्चंस को किस टाइप के आ सकते हैं, क्या सीन है, वो हम वेबसाइट के ऊपर हमारी वेबसाइट के ऊपर जो है इन चीज़ों को अपडेट कर देंगे। हमारी वेबसाइट है cclchapter.com, ठीक है, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो, आपके काम का मिल जाएगा कुछ ना कुछ। अब यहाँ पे ये चीज़ें ध्यान रखना कि जो पेपर आने वाला है 40 नंबर तो इधर से ही बनने वाले हैं 1 मार्क्स क्वेश्चन से। सो इस चीज़ का ध्यान रखना आप। और अभी वेटेज की बात कर लेते हैं कि कौन से चैप्टर से कितना वेटेज रहने वाला है एग्जाम्स के अंदर। तो यहाँ पे ये रहा आपका वेटेज के बारे में। देखो चैप्टर्स यहाँ पे कई सारे, देखो एक कंसेप्ट होता है, एक लॉजिक के बेसिस पे कई सारे चैप्टर अभी आपके मैथमेटिक्स में चल रहे होते हैं। तो इस चीज़ को लेके ही इन्होंने पूरा क्लैरिफाई करा है कि जो सेट्स, फंक्शंस और ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस, ये वाले जो टॉपिक्स हैं आपके, यानी कि 2-3 चैप्टर जो होते हैं ये मिल मिला के, तो इन ये आ रहे हैं आपके 20 नंबर के, जिसमें से आपके 15 क्वेश्चन आने वाले हैं और 20 नंबर वो गेन कर सकते हो उधर से। देखो 15 नंबर है, 15 क्वेश्चंस आ रहे हैं और 20 नंबर के हैं। जहाँ तक भी है इसमें से 1 मार्क्स क्वेश्चन तो आएंगे, ऑब्वियस सी बात है, एमसीक्यू और वो चीज़ें इसी में प्री इंक्लूडेड रहने वाली है आपकी। उसके बाद में बात करें अलजेब्रा की, तो अलजेब्रा जो है 22 नंबर का आ रहा है, 15 ही क्वेश्चन आएंगे, यानी कि सेम सेम है। यहाँ पे हो सकता है इसमें से 2 क्वेश्चन बड़े आ जाएं। देखो 15 क्वेश्चन है, इनमें से हो सकता है 13 क्वेश्चन छोटे या 10 क्वेश्चन छोटे और बाकी 2-2 नंबर के इस टाइप से भी दे दे। वो डिपेंड करता है एग्जामिनर के ऊपर किस तरीके से उनको डिज़ाइन किया जा रहा है क्वेश्चंस को। आगे देखें तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट जियोमेट्री, यहाँ पे से 16 मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं आपके इस वाले टॉपिक से। और कैलकुलस, ये काफ़ी वास्ट टॉपिक है, मतलब कई सारे चैप्टर आपके लगभग I think 8th से लेके 10th 11th के राउंड तक जो है आपका कैलकुलस ही चलता है। आप देख लेना मैथमेटिक्स में आपको आइडिया होगा इतना तो। तो जो ये कैलकुलस है, कैलकुलस सिर्फ 10 नंबर का आ रहा है। अगर आपको दिमाग खराब होता है, देखो सबसे ज़्यादा बकवास काम यही लगता है कि भैया जो चैप्टर मुश्किल है उनको कैसे करें हम सोल्व। तो अगर आपको वही दिक्कत है तो आप स्टार्टिंग वाले चैप्टर्स में जाना, सेट फंक्शन ये इजी वाले चैप्टर्स हैं बिल्कुल, अलजेब्रा, तो इनमें से आप आराम से पास होने वाला जुगाड़ कर सकते हो। बट हाँ, इन पे थोड़ा सा ध्यान रखना, कैलकुलस के आएंगे बड़े क्वेश्चन। देखो 6 क्वेश्चन बता रहे हैं, छोटे क्वेश्चन कम ही बनेंगे, एक क्वेश्चन बड़ा आएगा ही आएगा इधर वाले पोर्शन से, इस चीज़ का ध्यान रखना। उसके बाद में स्टैटिस्टिक एंड प्रोबेबिलिटी, तो ये आ रही है सिर्फ 12 नंबर की, जो कि आपको थोड़ा सा बुरा लगेगा क्योंकि प्रोबेबिलिटी जो है इजी टॉपिक है और स्टैटिस्टिक भी बहुत इजी टॉपिक है। तो 6 क्वेश्चन अटेन होने वाले हैं, यानी कि लगभग मानो तो एवरेजली 2 नंबर का एक क्वेश्चन बैठेगा इधर से। तो ज़्यादा बड़े क्वेश्चंस नहीं आने वाले, ईजी क्वेश्चंस आएंगे। तो प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स को आप कर सकते हो इधर से अगर आपको सिर्फ पास होना है। और बाकी अगर पास नहीं होना, सिर्फ पूरे अच्छे नंबर चाहिए आपको, तो आप भैया आपको सारे चैप्टर करने पड़ेंगे। अगर सिर्फ पास होने वाले हैं तो आप इन चैप्टर्स पे ज़्यादा गौर कर सकते हो, सेट्स, फंक्शंस, अलजेब्रा। देखो ये जियोमेट्री और ये कैलकुलस, ये थोड़ा हार्ड टॉपिक रहता है, वो डिपेंड करता है आपके थिंकिंग पावर के ऊपर। कुछ को ये इजी लग रहा होगा, ये हार्ड लगते होंगे, तो वो अलग अलग स्टूडेंट्स का अपना पैटर्न रहता है। तो ये था आपका पूरा इस चैप्टर के अंदर से कि कौन सा चैप्टर कितने वेटेज रखेगा। अब आप बोलोगे कि सर आपको एक एक चैप्टर का बताना चाहिए, इसमें से कितना आएगा कितना नहीं। देखो ये है ओरिजिनल, हरियाणा बोर्ड वालों ने इसी को जारी कर रखा है और अब हम अपने पास से कुछ ऐड अप नहीं कर सकते इस चीज़ में। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि पूरा चैप्टर में से हो सकता है आप देखोगे कि भैया इतना बड़ा टॉपिक है, 20 नंबर सारी ऑलमोस्ट ट्रिग्नोमेट्री मिल जाए आपको, या फिर सारे का सारा सेट फंक्शन मिल जाए, एक आध क्वेश्चन दे दे दूसरे चैप्टर में से, तो ऐसा भी हो सकता है। उस चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा, तो आपकी तैयारी उसी बेसिस पे होनी चाहिए। अब वेटेज का आपको पता लगा कि कौन से किस टाइप के टॉपिक से कितने कितने मार्क्स आ सकते हैं, तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी कर सकते हो। होप आपके एग्जाम्स बढ़िया ही जाएंगे। चलो मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो स्टूडेंट पूछ रहा था तो मैंने वीडियो बना के इसको बता दिया है। अगर आपके मन में कोई डाउट है कि कोई और बुक का किसमें कितना वेटेज रहने वाला चैप्टर्स का, तो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हो, या कोई और भी डाउट है तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करना, कोशिश करेंगे आपका वो डाउट सोल्व कर दें हम।